महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में मैं Santosh Kumar Mishra आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। इस श्रृंखला में हम बात कर रहे हैं प्रतियोगी परीक्षाओं एवं बोर्ड परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये ऐसे प्रश्न हैं जो अति लघु उत्तरीय, खाली स्थान, एक शब्द में उत्तर, सही विकल्प या सही जोड़ी के रूप में पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। पाँच जून को हम लोग विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। इस अवसर पर विविध प्रकार के कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, क्विज का आयोजन होता है और क्विज में जो आपसे सवाल पूछे जाते हैं वो पर्यावरण से संबंधित होते हैं। तो आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित है। पारिस्थितिक तंत्र अर्थात इकोसिस्टम से संबंधित प्रश्न। जैविक एवं अजैविक घटकों के बीच अंतर संबंध से बनने वाला तंत्र क्या कहलाता है? तो यह तंत्र कहलाता है पारिस्थितिक तंत्र या इकोसिस्टम। इकोसिस्टम मतलब बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के बीच में जो इंटरेक्शन होता है उससे जो सिस्टम बनता है वह इकोसिस्टम कहलाता है। अब बायोटिक और एबायोटिक क्या है, बहुत ही सिंपल वर्ड में कहेंगे तो biotic means living, abiotic means non living. Biotic जिनमें जीवन होता है और एबायोटिक अजैविक घटक जिनमें जीवन नहीं होता है। तो इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होता रहता है। यही इंटरेक्शन क्या कहलाता है, इन दोनों के बीच में अंतर संबंध होता है, एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं, यही कहलाता है पारिस्थितिक तंत्र या इकोसिस्टम। इकोसिस्टम के दो मुख्य घटक कौन-कौन से हैं, दो मुख्य कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं, तो इनके दो जो कंपोनेंट्स हैं वो हम लोग देख चुके हैं, बायोटिक, एबायोटिक, जैविक एवं अजैविक घटक होते हैं पारिस्थितिक तंत्र के दो मुख्य घटक। अब जैविक घटकों को कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो जैविक घटकों को तीन भागों में विभाजित किया गया है, उत्पादक, उपभोक्ता एवं अपघटक। बायोटिक कंपोनेंट को थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया है, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर। प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर, ये तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है जैविक घटकों को। अब इनके बारे में बात कर लेते हैं कि उत्पादक क्या है, उपभोक्ता क्या है और अपघटक क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे पौधे जो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बनाते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो कहलाते हैं उत्पादक अर्थात प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर क्या होते हैं? वो प्लांट्स जो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के थ्रू अपना फूड मटेरियल प्रिपेयर करते हैं वो कहलाते हैं उत्पादक या प्रोड्यूसर। ध्यान रखेंगे, थ्री पार्ट्स में इनको डिवाइड किया गया है बायोटिक कंपोनेंट को, उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर। प्रोड्यूसर जो होते हैं वह खाना बनाते हैं, फूड मटेरियल प्रिपेयर करते हैं by the process of photosynthesis. Photosynthesis के द्वारा। फोटोसिंथेसिस क्या है आप लोग अच्छे से जानते होंगे कि प्लांट्स अपना फूड मटेरियल प्रिपेयर करते हैं, वो कहलाता है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस में चार रॉ मटेरियल होते हैं, चार फोर रॉ मटेरियल्स होते हैं। क्या क्या होते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड होता है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ वाटर है, क्लोरोफिल है और सनलाइट है। दो के लिए आप बोलेंगे विद द हेल्प ऑफ, दो के लिए बोलेंगे आप इन द प्रेजेंस ऑफ। तो with the help of carbon dioxide and water and in the presence of chlorophyll and sunlight. तो इन दोनों को मिला देंगे, फूड मटेरियल बन गया। जो फूड मटेरियल बनता है वो कार्बोहाइड्रेट कहलाता है और यही पूरी प्रोसेस फोटोसिंथेसिस कहलाती है। तो फोटोसिंथेसिस के द्वारा फूड मटेरियल बनाते हैं कौन? उत्पादक। भोजन के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पौधों पर, प्रोड्यूसर पर निर्भर जंतु कहलाते हैं उपभोक्ता। अब इन्होंने फूड मटेरियल प्रिपेयर कर लिया है, किसने? प्लांट्स ने, तो ये कहलाए प्रोड्यूसर। और जो प्रोड्यूसर के द्वारा बनाए गए फूड मटेरियल का यूज करते हैं वो कहलाते हैं उपभोक्ता या कंज्यूमर। ये हर एक क्लास में है, बहुत बेसिक चीज है, इसलिए मैं अच्छे से बता रहा हूं इसको। ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं उपभोक्ता या कंज्यूमर। उत्पादक ने बनाया, उपभोक्ता ने उसका उपयोग किया, उसको खाया। तो भोजन के लिए यदि फूड मटेरियल जो उत्पादक बना रहा है उसको जो भी यूज कर रहा है वो कहलाएगा उपभोक्ता या कंज्यूमर। और कंज्यूमर के भी तीन टाइप हैं आगे चल के, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी, ये सब चीजें हैं, ठीक है। हर्बी, कार्नी, ओमनी वोरस, ये कहलाते हैं इसके टाइप। तो उसके बारे में आप लोग अच्छे से जानते होंगे। अब बात करते हैं डिकम्पोजर क्या होते हैं। बायोटिक के तीन पार्ट, थर्ड पार्ट है ये डिकम्पोजर। डिकम्पोजर का मतलब होता है जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, वो मृत जीवों को डिकम्पोज कर देते हैं, अर्थात अपघटित कर देते हैं, तो यह कहलाता है अपघटक। अपघटक का मतलब यदि बहुत ही सिंपल शब्दों में आप कहेंगे तो उसको सड़ा देना, नष्ट कर देना, और विज्ञान की भाषा में हम कहेंगे उसे डिकम्पोज कर देना। तो आपको लिखना है डिकम्पोज करना। सूक्ष्म जीव या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो मृत जीवों को अपघटित कर देते हैं वो क्या कहलाते हैं? डिकम्पोजर कहलाते हैं। ये बैक्टीरिया हो सकते हैं, वायरस हो सकते हैं, ये डिकम्पोजर कहलाते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं। भोजन रूपी ऊर्जा को जीवों में क्रमिक स्थानांतरण की श्रृंखला क्या कहलाती है?
तो यह कहलाता है फ़ूड चेन। ध्यान रखेंगे, खाद्य श्रृंखला या फ़ूड चेन कहलाता है। फ़ूड चेन का मतलब ट्रांसफ़र ऑफ़ एनर्जी, एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है, एक से दूसरे में ट्रांसफ़र होता है, यही कहलाता है फ़ूड चेन। फ़ूड चेन का मतलब एक निश्चित है कि किसको कौन खाएगा। आप ये मान लें कि खाद्य श्रृंखला क्या है, फ़ूड चेन क्या है, कि कौन किसको खाएगा। ग्रास है, घास है, घास को टिड्डे ने खाया, टिड्डे को किसी बर्ड ने खाया, बर्ड को किसने खाया। तो इस तरीके से एक जो प्रोसेस चलती जाती है, एक जो श्रृंखला चलती जाती है, एक चेन बनती है, इसी को हम कहते हैं फ़ूड चेन। फ़ूड चेन को बिल्कुल सिंपल शब्दों में आप समझेंगे कि है क्या ये, सिर्फ़ एक ने दूसरे को खाया, दूसरे ने तीसरे को, ती, इस तरीके से एक दूसरे को खाते जाते हैं, मतलब एक दूसरे में ऊर्जा का स्थानांतरण हो जा, होता जाता है, यही कहलाता है फ़ूड चेन। अब फ़ूड वेब क्या है, दोनों में अंतर है, ध्यान रखेंगे, फ़ूड चेन और फ़ूड वेब में अंतर है। तो फ़ूड चेन तो एक ही चेन बनेगी, चेन आपने देखा होगा एक ही चेन बनती है। और फ़ूड वेब क्या है, वेब मतलब जाल, तो फ़ूड वेब का मतलब होता है जब कई फ़ूड चेन मिलकर मिल जाती हैं तब बनता है फ़ूड वेब। अनेक खाद्य श्रृंखलाएँ जब आपस में मिलकर एक जटिल पथ बनाती हैं तो वह जाल सा बन जाता है, जिसे कहते हैं खाद्य जाल। बहुत ही सरल शब्दों में कई खाद्य श्रृंखलाएँ मिलकर खाद्य जाल का निर्माण करती है। समझें ऐसे कि ग्रास है, घास है, तो घास को सिर्फ़ टिड्डा ही नहीं खाएगा, ग्रास हॉपर ही नहीं खाएगा, उसे उसे कोई और दूसरा बर्ड भी, दूसरा एनिमल भी खाएगा, और सबकी एक अलग चैन चलेगी, सबकी एक अलग चैन चलेगी। घास को किसने खाया? हिरण ने खाया। हिरण को किसने खाया? किसी ने तो खाया। तो इस तरीके से एक मतलब कौन किसको खा रहा है, तो कई चीजें मिल रही हैं। एक फ़ूड चेन बना, सब सिंगल रहेगा। फ़ूड चेन में क्या रहेगा? सब सिंगल रहेगा कि एक को दूसरा, और इस तरीके से उसके ऊपर एक चलता जाएगा चेन। लेकिन फ़ूड वेब में ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट, वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है। तो ओजोन परत जो ओजोन लेयर है स्ट्रेटोस्फीयर में है, समताप मंडल में है, यह कौन से किरणों को अवशोषित करती है? तो यह अल्ट्रावायलेट रेज को अर्थात परावैगनी किरणों को यह अवशोषित करती है। ओजोन परत, ओजोन एक गैस है, इसका फार्मूला होता है O3। ध्यान रखेंगे, ओजोन का फार्मूला है O3, oxygen का O2, ये ओजोन O3। भारतीय वन सर्वेक्षण फॉरेस्ट सर्वे ऑफ़ इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ़ इंडिया का मुख्यालय देहरादून में है।
नेक्स्ट, वर्षा जल को एकत्रित करके भूमि के अंदर संग्रहण करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहलाता है या वर्षा जल संग्रहण कहलाता है। बारिश के समय में वर्षा के जल को एकत्रित करके जमीन के अंदर स्टोर करना ये कहलाता है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। भारत सरकार द्वारा इंदिरा गांधी पर, पर्यावरण पुरस्कार, नाम है इसका इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार, किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो नाम से ही पता चल रहा है, पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए किसी व्यक्ति को या किसी संगठन को यह दिया जाता है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? तो भारतीय वन प्रबंधन संस्थान Indian Institute of Forest Management Bhopal में है। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? तो आप बहुत अच्छे से सुने होंगे, जानते होंगे, वनों की सुरक्षा से संबंधित है। वनों की सुरक्षा से संबंधित इस आंदोलन के जो मुख्य प्रणेता थे वो सुंदरलाल बहुगुणा थे। वहाँ के आ, मतलब पौधों को जब काटने के लिए, पेड़ों को काटने के लिए कुछ लोगों, उसको आप जब अच्छे से नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके बारे में बिल्कुल कंप्लीट आपको जानकारी दे दूंगा। तो पौधों को काटने के लिए जब लोग आए तो वहाँ के जो स्थानीय लोग थे वो पौधों से चिपक गए, पेड़ से चिपक गए और बोले कि हम इसको नहीं काटने देंगे। तो इस आंदोलन का नाम पेड़ पौधों से चिपकने के कारण पड़ा चिपको आंदोलन, वनों की सुरक्षा से संबंधित। विश्व वन्य जीव कोष, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा प्रतीक के रूप में किस जीव को लिया गया है? World wild life fund W W F, इसके द्वारा अपने लोगों के रूप में किस जीव को लिया गया है? तो इसके लोगों के लिए लिया गया है पांडा को। ये वर्ड ध्यान रखिएगा, पांडा को लिया गया है। और अब जो है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का नाम भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, World Wide Fund for Nature हो गया है। तो इस बात का भी ध्यान रखेंगे। फोटोकॉपी मशीन मुख्य रूप से कौन सी गैस उत्सर्जित करती है? तो फोटोकॉपी मशीन मुख्य रूप से ओजोन गैस उत्सर्जित करती है। कौन सी गैस? ओजोन गैस उत्सर्जित करती है। वायुमंडल में सबसे ज्यादा कौन सी गैस पाई जाती है? वायुमंडल में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। हमको पता है कितना है, 78% है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम United Nations Environment Programme UNEP का मुख्यालय कहाँ है? नैरोबी, कीनिया में है। भारत का कौन सा राज्य टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है मध्य प्रदेश। पर्यावरण का रक्षा कवच किसे कहा जाता है? पर्यावरण का जो रक्षा कवच है वो ओजोन परत को कहा जाता है। हमारे लिए बहुत ही प्रोटेक्टिव लेयर का काम करता है और यह ओजोन परत जो सूर्य की हानिकारक किरणें हैं, अल्ट्रावायलेट रेज हैं, उसे यहाँ पृथ्वी तक नहीं पहुंचने देता है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान केंद्र नीरी, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान केंद्र नीरी अर्थात National Environmental Engineering Research Institute कहाँ स्थित है? यह स्थित है नागपुर, महाराष्ट्र में।
ओजोन परत को प्रभावित करने वाली मुख्य गैस तो हम लोग सब अच्छे से परिचित हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी। सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाली गैस ओजोन परत को कार्बन, ये कार्बन हो गया, क्लोरो, सॉरी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। जल प्रदूषण को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो जल प्रदूषण को मापने के लिए बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड का उपयोग किया जाता है, BOD, biochemical oxygen demand. Chlorofluorocarbon किन गैसों का संयुक्त रूप है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन मुख्य रूप से क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन का है। नाम ही है, देखिए C F C, C means पहले क्या बोल रहे हैं हम लोग, क्लोरो, तो क्लोरो से हो गया क्लोरीन, फ्लोरो से हो गया फ्लोरीन और सी कार्बन ही है। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट्स कब मनाया जाता है? 21 मार्च को मनाया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस अर्थ डे कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। पर्यावरण का दुश्मन, एनिमी ऑफ Environment किसे कहा जाता है? यह है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस का जो पौधा है यह बहुत ही हानिकारक है, इसे पर्यावरण का दुश्मन माना जाता है। उम्मीद करता हूं कि ये प्रश्न आपको पसंद आए होंगे। इसी तरीके के कुछ और प्रश्न अगले वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आऊंगा। धन्यवाद।